दोस्तों YouTube channel ANUNIVERSE 22 में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे forge welding के बारे में, और इस welding को Smithy Welding के नाम से भी जाना जाता है। यह welding process solid state welding के अंतर्गत आती है और यह प्रोसेस अगर हम बात करें बहुत ही पुरानी welding प्रोसेस है, क्योंकि जितनी भी welding प्रोसेस है उसमें ये हम कह सकते हैं कि सबसे ओल्डेस्ट है, क्योंकि इसका जो यूज़ है वो 1400 बीसी में इसको रिपोर्ट किया गया, तब इसका प्रयोग किया जाने लगा दो कंपोनेंट्स को जोड़ने के लिए। अगर हम बात करें जो forge welding है, इसमें जो वर्किंग है वो किस प्रकार से होती है, जिन दो वर्क पीस को हमें जोड़ना होता है उन दोनों वर्क पीस को एक दूसरे के करीब लेकर आते हैं और उन दोनों में क्या करते हैं कि हीट अप्लाई की जाती है, मतलब कि दोनों वर्क पीसीस को गर्म किया जाता है और उन दोनों वर्क पीसीस का जो टेम्परेचर होता है उनके सॉलिडस टेम्परेचर से थोड़ा सा कम रहता है और उसके बाद प्रेशर को अप्लाई किया जाता है। प्रेशर को अप्लाई करने के बाद क्या होगा कि दोनों वर्क पीस को आपस में जोड़ दिया जाता है और जो हीटेड जो एंड्स होते हैं दोनों वर्क पीस के, वहाँ पर एक फ्यूजन ज्वाइंट बनता है और जो प्रेशर हम अप्लाई करते हैं उसको मैनुअली भी कर सकते हैं, मशीन के द्वारा भी कर सकते हैं, या फिर कोई जो रोटेटिंग रोल्स हैं उनको कंटिन्यूसली रोटेट करके भी किया जा सकता है। या फिर कहते हैं कि जब दोनों वर्क पीसीस को एक दूसरे के करीब लेकर आते हैं वहां पर हैमरिंग की जाती है, मतलब कि इम्पैक्ट ब्लो किया जाता है हैमरिंग के द्वारा, और इस प्रकार से ये रिपीटेड ब्लो होगा, होगा ताकि जो दोनों वर्क पीसीस जो हमने हीट किए थे उनके जो एंड्स हैं वो अच्छी तरह से आपस में मिल जाएं। और आप देखेंगे कि बाद में हमें एक forge welding मिलती है, इस प्रकार से दोनों वर्क पीस आपस में जुड़ जाते हैं। अगर आप इस डायग्राम को देखते हैं यहाँ पर क्लियर हो रहा हो, होता है कि हमें कैसे हम हैमरिंग करते हैं जो दो गर्म वर्क पीस हैं उनको एक दूसरे के पास लाने के बाद। अगर हम बात करें इस welding प्रोसेस में हम जो थिन कोटिंग की जाती है बड़ी आसानी से आयरन ऑक्साइड की की जाती है, जो हीटेड मेटल होती है उनके ऊपर जब वह एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन के साथ एक्सपोज होती हैं, और जो फ्ल-, जो, अ, कोटिंग की जाती है उसके लिए हम मेनली जो फ्लक्स यूज़ करते हैं उसमें या तो बोराक्स का यूज़ कर सकते हैं या सिलिका सैंड का यूज़ कर सकते हैं। जो सिलिका सैंड होती है वो बोराक्स के मुकाबले वो सस्ती होती है, और कह सकते हैं कि जो स-, फाइन सिलिका सैंड का हम इसमें यूज़ करते हैं और उसको एक प्रकार से जो लो कार्बन स्टील होती है उसके जो कंपोनेंट है उस पर स्प्रिंकल किया जाता है। अगर हम बात करें कि फ्लक्स का हम क्यों यूज़ करते हैं, मेनली फ्लक्स का हम इसलिए यूज़ करते हैं कि जो ऑक्साइड होता है हमारा जो वेल्ड जोन होता है, अगर हम फ्लक्स का यूज़ ना करें वहाँ से वो रिमूव हो जाएगा और उसके बाद जो, जो ज्वाइंट का जो फ्यूज़न होता है उसमें वो इंटरफेयर करेगा, और इसलिए हम वहाँ पर फ्लक्स को अप्लाई करते हैं क्योंकि जो फ-, आयरन ऑक्साइड बनते हैं हमारे पास वो ज़्यादा फ्लूइड हो जाएंगे और अंडर प्रेशर वो ज्वाइंट में फ्लो करेंगे और जिससे हमारा जो वेल्ड है हमें अच्छा मिलेगा। तो कह सकते हैं कि फ्लक्स का काम होता है कि वो ऑक्साइड की मेल्टिंग में मदद करता है।
जो रोट आयरन या फिर जो लो कार्बन स्टील होते हैं उसको हम बड़ी आसानी से forge welding उनकी की जा सकती है और उसमें जो फ्लक्स का यूज़ होता है हम उसको अवॉइड ही करते हैं, क्योंकि उनके जो ऑक्साइड हैं वो कम टेम्परेचर पर मेल्ट हो जाते हैं, हमें forge welding टेम्परेचर पर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। उसके बाद अगर हम बात करें, अगर हम प्रॉपर हीटिंग करें वर्क पीस की, वो मेन इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि ये मेजर welding वेरिएबल रहता है। क्योंकि अगर हमने इनसफिशियंट हीटिंग की है दोनों वर्क पीसेस की तो उससे कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा ज्वाइंट पे। लेकिन अगर हमने दोनों वर्क पीसेस के एंड्स को, जो जिन एंड्स को हमें आपस में ज्वाइन करना है या जोड़ना है, अगर उसकी हमने ओवर हीटिंग कर दी तो उससे जो ज्वाइंट मिलेगा हमें वो ब्रिटल ज्वाइंट मिलेगा और उसकी जो स्ट्रेंथ है वो भी कम होगी। और जो ओवर हीटेड पीसीज होंगे उनका क्या होगा कि वो ऑक्सीडाइज होने की कोशिश करेंगे और जिससे हमें थोड़ा सा स्पंजी अपीयरेंस भी मिलेगा ज्वाइंट के अंदर। अगर हम बात करें ग्रेन साइज की, जो ज्वाइंट के जो ग्रेन साइज होते हैं वो साइज में थोड़ा इंक्रीज करते हैं हीटिंग के कारण। अगर हम मेटल वर्किंग की बात करें कि जो मेटल वर्किंग होती है ज्वाइंट पर, वो बेसिकली जो ग्रेन साइज होगा उसको प्रॉपरली कंट्रोल करेगा। अगर ग्रेन साइज हमारा ज्वाइंट में प्रॉपरली कंट्रोल हम कर लेते हैं, उससे हमें ज्वाइंट की बढ़िया मैकेनिकल प्रॉपर्टीज हमें मिल जाती हैं। अब बात करते हैं forge welding की कुछ एडवांटेज, डिसएडवांटेज और इस इसकी एप्लीकेशन क्या क्या है। अगर हम एडवांटेज की बात करें, जो forge welding होती है उसमें हमें कोई फिलर मटेरियल की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती, हम इंट्रीकेट शेप को भी इसमें आसानी से वेल्ड कर सकते हैं और जो ज्वाइंट हमें मिलते हैं उनकी स्ट्रेंथ बड़ी अच्छी होती है और वेल्डेड ज्वाइंट की जो इनिशियल कॉस्ट होती है वो कम रहती है। लेकिन इतनी सारी एडवांटेज के बाद इसकी कुछ डिसएडवांटेज भी हैं, कुछ खामियां हैं, वो इस प्रकार से हैं कि इस प्रोसेस के दौरान हमें हाई welding defect इसमें हमें मिल जाते हैं और इस प्रोसेस के द्वारा हम मास प्रोडक्शन नहीं कर सकते और यह एक स्लो welding प्रोसेस है, फास्ट welding प्रोसेस नहीं है, स्लो welding प्रोसेस है। और दूसरी बात, इसमें ये एक लेबर इंटेंसिव प्रोसेस है, क्योंकि इसको वेल्ड करने के लिए, इस ज्वाइंट को forge welding में ज्वाइंट बनाने के लिए हमें हाईली स्किल्ड वेल्डर की ज़रूरत होती है, क्योंकि इसमें हमें ज़्यादा हैमरिंग करनी पड़ती है और ज़्यादा हैमरिंग के कारण हमारा जो वेल्ड प्लेट है वो डैमेज हो सकता है, इसलिए हमारा वर्कर का स्किल्ड होना बड़ा ज़रूरी है। दूसरी बात, इस प्रोसेस के द्वारा हम स्मॉल वेल्ड ही कर सकते हैं, क्योंकि जो लार्ज ऑब्जेक्ट को अगर हमें वेल्ड करना है तो उसके लिए हमें लार्ज प्रेस चाहिए, प्रेशर को अप्लाई करने के लिए लार्ज हीटिंग फर्नेस की ज़रूरत होगी, जिससे ये प्रोसेस इकोनॉमिकल नहीं रहेगी। दूसरी बात, इसकी एप्लीकेशन क्या है। forge welding का जो यूज़ है वो एरोस्पेस इंडस्ट्री में किया जाता है। प्रोडक्शन जब क्रैंक शाफ्ट की करते हैं तब इसका यूज़ कर सकते हैं। शिप बिल्डिंग में जो साइकिल इंडस्ट्री है वहाँ पर भी इसका यूज़ किया जा सकता है। जो होम अप्लायंसेज या कुछ साइंटिफिक जो प्रोडक्ट बनाते हैं वहाँ इसका इस्तेमाल है।
फर्नीचर की मैन्युफैक्चरिंग में इस welding का इस्तेमाल किया जाता है। और इसके अलावा अगर हम बात करें कटिंग टूल को बनाने में, agriculture tool, machine part, spring, hook, nail, screw handle बनाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। दूसरी बात कि इस welding के द्वारा हम क्या-क्या ज्वाइंट हैं जो बना सकते हैं। बट ज्वाइंट बनाना संभव है, लैप ज्वाइंट बना सकते हैं, जंप ज्वाइंट बना सकते हैं, क्लेफ्ट ज्वाइंट और स्क्रैप ज्वाइंट हम इस welding की मदद से बना सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें आज की डेट में इस welding को इंडस्ट्रियल प्रैक्टिस में बहुत कम यूज़ होता है, क्योंकि ये जो welding है ओल्डेस्ट welding है और मेनली क्या है कि काफ़ी स्लो welding है, दूसरी की लेबर इंटेंसिव प्रोसेस है। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया forge welding के बारे में। जो forge welding है बेसिकली ये जो विलेज ब्लैक स्मिथ होते हैं उनसे फैमिलियर होती है। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और ANUNIVERSE 22 को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।